आप क्या सोच रहे हैं कि पवन को इतना, मतलब मुझे लगा लो कि इतना ज्ञान कहाँ से आता है, ये वीडियो बनाए चले जाते हैं और कभी भी किसी चीज़ की तैयारी नहीं करते, किसी भी सब्जेक्ट की, किसी भी विषय की, कि किस विषय पे बोलना है उसकी ये कभी तैयारी भी नहीं करते। फिर भी इनको इतना ज्ञान कहाँ से उगजता है, कहाँ से पैदा होता है? कुछ कभी-कभी आपके मन में ये समस्या चलती रहती है, ये शंका चलती रहती है, ऐसा कैसे संभव है? तो आपके मन का जो ये प्रश्न है इसको जान लिया गया है। चलो इसी के बारे में जानने की कोशिश करते हैं कि इतना ज्ञान कहाँ से प्रकट होता है, उपज होती है। तो नमस्ते, मैं Pawan यादव, जैसे कि आप मुझे जानते हैं, आज जानेंगे इसका राज, जो आपके मन का शंका का समाधान भी हो जाएगा। जो आदमी उस एक को जान लेता है, जो मनुष्य, जो जीव उस एक को जान लेता है, जो सारी सृष्टि का सार है, उसको स्वयंता ही इस ब्रह्मांड के राज पता होने लगते हैं, इस यूनिवर्स के, इस समष्टि का ज्ञान प्राप्त होने लगता है। साधारण और सिंपल भाषा में कहूँ तो जितना भी ये विस्तार है, जितनी भी ये दुनिया फैली हुई है, इसका ज्ञान प्राप्त होने लगता है। आप कहेंगे ज्ञान तो हमें भी है। नहीं नहीं, आपको ऊपर का ज्ञान है, सामाजिक ज्ञान है कि शादी कैसे कराई जाती है, किसी का दाग कैसे दिया जाता है, अंतिम संस्कार कैसे कराया जाता है, ये ऊपर ऊपर का ज्ञान है, इसमें कोई विज्ञान नहीं है। लेकिन जो विज्ञान है, इस कुदरत की गहराई में जो विज्ञान काम कर रहा है, वो संपूर्ण विज्ञान का ज्ञान प्राप्त होता है उस एक को जानने के बाद में। तो अगर आप उस एक को जान लेंगे तो इस कुदरत का, इस फैलाव का, इस संसार का विज्ञान प्राप्त होने लगेगा। उस एक को जानने के बाद में संपूर्ण सृष्टि का ज्ञान प्राप्त होता है। वृष्टि हो या समष्टि हो या सृष्टि हो, इन सभी का ज्ञान प्राप्त हो जाता है। आप उस एक को ही जान लीजिए। उस एक को जानने के बाद में कुछ जानने को शेष नहीं रहेगा। उस एक को जानने के बाद इस संपूर्ण जगत का, ये संपूर्ण जगत कैसे काम कर रहा है, कैसे ये क्रियाशील है, कैसे ये पेड़ पौधे बढ़ रहे हैं, कैसे कोई जन्म ले रहा है, कौन कब मरने वाला है, कब किसका जन्म होने वाला है, किसके पिछले जन्म क्या थे, अगला जन्म क्या होगा, ये सृष्टि शुरू कैसे हुई, ये धरती कैसे बनी, ये आकाश पाताल कैसे बने, ये देवता कैसे बने, इस धरती का अंत कैसे होगा, ये दुनिया कैसे ख़त्म होगी, या प्रलय होगी, संपूर्णता का ज्ञान प्राप्त होता है। विज्ञान एक एक चीज़ को अलग अलग जानने की कोशिश करती है। जैसे कि वो किसी बीमारी का इलाज ढूंढती है, वो एक बीमारी है, वो संपूर्ण बीमारियों का एक साथ में इलाज वो भी नहीं ढूंढ सकती है। हवाई जहाज़ कैसे उड़ेगी, तो ये भी एक विज्ञान है। दूसरी बात, गाड़ी का इंजन कैसे काम करता है, ये भी एक विज्ञान है। तो जो विज्ञान है वो तो एक एक चीज़ का ज्ञान प्राप्त धीरे धीरे करती है और उसको लगता है टाइम। एक एक चीज़ का ज्ञान प्राप्त करेंगे, हमारा दिल कैसे काम कर रहा है, हमारा लीवर कैसे काम कर रहा है, हमारी आंतें कैसे काम कर रही हैं। एक एक विज्ञान को ढूँढने में तो हजारों साल, लाखों साल, करोड़ों साल आदमी को लग जाते हैं। तो उसको संपूर्णता का ज्ञान प्राप्त नहीं हो पाता है, उसको कुछ हिस्सों का ज्ञान प्राप्त हो जाता है, छोटी छोटी चीज़ों का ज्ञान प्राप्त होता है विज्ञान को। अगर आपको पूरे ब्रह्मांड का, जगत का ज्ञान चाहिए, पूरे यूनिवर्स का कैसे काम कर रहा है, संपूर्णता का ज्ञान चाहिए कि कोई कुछ भी पूछे और आप उसका जवाब दे दें, वैज्ञानिक तौर पे आप उसका जवाब दे दें। अगर आप ऐसा बनना चाहते हैं तो इस एक को जान लो, उस एक का ज्ञान प्राप्त कर लो, जिसके जानने के बाद में पूरी दुनिया का ज्ञान प्राप्त हो जाता है। स्वयंता ही आपको पूरा ज्ञान प्राप्त हो जाएगा, इस पूरे जगत का ज्ञान प्राप्त हो जाएगा। देवता क्या सोच रहे हैं, वो क्या करने वाले हैं, कोई किसी के मन के अंदर क्या चल रहा है, ये सृष्टि में आगे प्रलय होगी, कहाँ पे बाढ़ आने वाली है, ये सारा ज्ञान प्राप्त होगा। तो इसलिए कहते हैं कि उस एक को जानने के बाद कुछ जानने को बाकी नहीं रह जाता। तो उस एक को ही जानिए, उस एक को ही जानने के लिए कोशिश करिए।
और उसका एक ही उपाय है गुरु सेवा। <clears throat> शायद वो तो हो नहीं पा रही है, इसीलिए जो उस मालिक को पा लेते हैं, जो गुरु, जो संत महात्मा, जो साधु संत उस एक को पाने में कामयाब हो जाते हैं और उसकी प्राप्ति कर लेते हैं, तो वो किसी भी सब्जेक्ट पे बोल सकते हैं, किसी भी सब्जेक्ट का ज्ञान दे सकते हैं और किसी विषय के बारे में बता सकते हैं। तो आज ये राज बताया कि संपूर्णता का ज्ञान कैसे हो। तो एक को जानो, संपूर्णता का ज्ञान स्वयंता ही हो जाएगा। तो हे प्यारे, उस एक को जान, उस एक ब्रह्मांड के उस कुदरत के सार को जान। तो वो एक ही सार है जिसको जानने के बाद में कुछ भी शेष नहीं रह जाता है, कुछ भी बाकी नहीं रह जाता है। तो उस एक को जानने की कोशिश करनी चाहिए और बाकी एक एक चीज़ को, छोटी छोटी बातों को जानने की कोशिश नहीं करनी चाहिए। आप यूट्यूब देखते हैं, वीडियो देखते हैं, आप मोबाइल पे, इंटरनेट पे काफ़ी चीज़ें देखते हैं, आप एक एक चीज़ का ज्ञान प्राप्त करने की कोशिश करते हैं। तो गुरु के पास जाइए, गुरु की सेवा कीजिए। आखिरी तोड़ की बात, आखिरी फतेह की बात और आखिरी ज्ञान की बात बताता हूँ, इस संपूर्णता का ज्ञान प्राप्त हो जाएगा। गुरु के पास रहने से उस मालिक की प्राप्ति होगी और उस मालिक की प्राप्ति के बाद ये संपूर्णता, इस ब्रह्मांड का संपूर्ण और इस सृष्टि का आदि अंत सब कुछ पता होगा। तो एक को जानने के लिए कोशिश कर। तो आखिरी में एक ही बात कहता हूँ, जो कि सदा से कहता आया हूँ, आप सबके अंदर बैठे उस महान सत्ता को, उस परम सत्ता को मैं बार बार प्रणाम करता हूँ। मेरा प्रणाम प्यार से स्वीकार कीजिए। धन्यवाद आज के लिए।